Application crash, ये जो प्रॉब्लम है सारे स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। अगर आप हाई रेंज वाले फ़ोन यूज़ करते हैं या फिर लो रेंज वाले, ये मैटर नहीं करता। एप्लीकेशन क्रैश का जो प्रॉब्लम है वो सारे स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। तो आप लोग इससे कैसे बच सकते हैं, आज की वीडियो में आप लोग को यही बताने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर से कर दीजिएगा। चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को जरूर से Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन जो है जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए बिना लेट के वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज़, यहाँ पे आपको दो ऐसे काम करने हैं। करने के बाद आप नोटिस करेंगे कि आपके फ़ोन में जो है ऐप क्रैश वाला जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पर फिक्स हो गया है। आपको करना क्या है कि आपको चलना है सेटिंग्स में। तो मैं आप लोग को लेके चलता हूँ सेटिंग्स में। यहाँ पर आने के बाद आप लोग देख सकते हैं ऐप्स का जो ऑप्शन है यहाँ दिख रहा है, इस पर आपको टैप करना है। यहाँ पर टैप कीजिएगा तो सारे ऐप्स जो है वो यहाँ पर शो करेंगे। जितने भी ऐप्स आपके फ़ोन में हैं वो यहाँ पर शो करने लगते हैं। अब आपको करना क्या है कि यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कि कौन सा एप्लीकेशन आप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो मैं एक सेलेक्ट करूँगा Instagram. यहाँ पर देख सकते हैं मैं Instagram बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। अब आपको करना क्या है कि इस पर टैप करना है। टैप कीजिएगा, उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं स्टोरेज, स्टोरेज पे टैप करना है। टैप कीजिएगा तो यहाँ पर आपको क्लियर कैच देखने को मिलता है। आपको इसको क्लियर कैच करना है, तो मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। कैच मेमोरी जो है वो यहाँ पर डिलीट हो गया है। इसको करने का बहुत सारा बेनिफिट है। आपका एप्लीकेशन जो है बहुत स्मूथ हो जाता है। जितने भी जंक फाइल रहते हैं कैश मेमोरी में वो पूरी तरह से डिलीट हो जाते हैं। उसके बाद आपको करना है कि आप बैक आना है। बैक आइएगा तो यहाँ पर फोर्स स्टॉप देखने को मिलता है। आपको इस पर टैप करना है और इसको ओके कर देना है। ओके कीजिएगा, उसके बाद देखेंगे कि आपका जो एप्लीकेशन है जो क्रैश हो जाता था उसको आप रीओपन करेंगे, बिल्कुल स्मूथ तरीके से जो है वो ओपन होगा। मैं यहाँ पर आप लोगों को इंस्टा ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं इंस्टा मेरा ओपन हो रहा है। तो ये मेरा इंस्टा पेज जो है वो ओपन हो गया है। आप लोग ज़रूर इसको फॉलो कर लीजिएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है अपने इंस्टा पेज का। और मैं आप लोग को बता दूं कि अगर आप लोग फोर्स स्टॉप करते हैं तो आपका जो कोई भी डाटा डिलीट नहीं होने वाला है, एप्लीकेशन का कोई भी डाटा हो वो डिलीट नहीं होगा। आपको करना क्या है, क्लियर कैच करना है और फोर्स स्टॉप कर देना है। उसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरह से सॉल्व हो गया है। और गाइस दूसरा काम क्या करना है कि आपको चलना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर ओपन कीजिएगा। करने के बाद यहाँ पर आपको एक गूगल फाइल जो है एप्लीकेशन वो डाउनलोड करना होगा। गूगल फाइल यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो एप्लीकेशन है इसको आपको डाउनलोड करना है अपने फ़ोन में। तो मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड कर लिया है। इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप थोड़ी देर वेट करेंगे और पूरी तरह से ये स्कैन करेगा। स्कैन करने के बाद आप नोटिस कीजिएगा कि ये जंक फाइल डिलीट करने के लिए एक ऑप्शन देता है। यहाँ पे देख सकते हैं जंक फाइल, यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो जंक फाइल है फ़ोन का वो two six eight M B है। मैं इसको यहाँ पे क्लीन कर देता हूँ।
इसको करने का बहुत बेनिफिट है, आपका फ़ोन जो है वो पूरी तरह से पानी की तरह चलेगा, बिल्कुल स्मूथ चलेगा और app crash वाला जो प्रॉब्लम है वो देखने को नहीं मिलेगा। ये आप लोग दो काम जो है ज़रूर से कीजिएगा अपने फ़ोन में। उसके बाद आप नोटिस करेंगे कि आपका जो app crash वाला जो प्रॉब्लम था वो पूरी तरह से fix हो गया। मेरी तरफ से एक एडवाइस देना चाहता हूँ कि जब भी आप फ्री हो, कोई काम ना हो आपके फ़ोन में, तो यहाँ पर रीस्टार्ट ज़रूर कीजिएगा अपने फ़ोन को। आपके पास कोई भी फ़ोन हो, सस्ता फ़ोन हो या महंगा फ़ोन हो, कुछ भी फ़ोन हो, हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर से रीस्टार्ट कीजिएगा। रीस्टार्ट करने से आपका फ़ोन का प्रॉब्लम पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है रीस्टार्ट करने से। तो रीस्टार्ट ज़रूर से कीजिएगा। ये बोले तो सिस्टम को पूरी तरह से रिफ़्रेश कर देता है और फ़ोन को फुली तरीके से स्मूथ बना देता है। तो रीस्टार्ट बहुत ज़रूरी है, आप रीस्टार्ट जरूर से कीजिएगा अपने फ़ोन में। वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड। वीडियो अच्छा लगे तो like जरूर से कर दीजिएगा। चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को जरूर से Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन जो है जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, thanks for watching, जय हिंद।
This is the future. Human error. Evolution. This is the future.